आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रदेश के पचपन जिलों में प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस की हुई शुरुआत। एक दिन में इंदौर में लगाए गए रिकॉर्ड 11 लाख पौधे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने लिया कार्यक्रम में हिस्सा। संपूर्णता अभियान के तहत खंडवा के आकांक्षी ब्लॉक में कार्यक्रमों का आयोजन जारी। और प्रदेश में बारिश का दौर जारी। मौसम विभाग ने बैतूल, इंदौर सहित कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट किया जारी। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आज प्रदेश के पचपन जिलों में प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस का शुभारंभ किया। इंदौर में अटल बिहारी वाजपेयी शासकीय कला एवं वाणिज्य महाविद्यालय में आयोजित प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस के शुभारंभ समारोह में श्री शाह ने कहा कि विद्यार्थियों तक उत्कृष्ट और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा पहुँचे, इस उद्देश्य को लेकर मध्य प्रदेश के सभी पचपन जिलों में प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस खोलने का काम हुआ है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि नई शिक्षा नीति आने वाले 25 सालों तक भारत के विद्यार्थियों को विश्व भर के विद्यार्थियों के साथ स्पर्धा करने के योग्य तो बनाएगी ही।
मोदी जी ने दूरदर्शिता के साथ 2020 में आने वाले 25 साल की जरूरियातों को पूरा करने वाली सभी चीजों को विजुलाइज कर कर नई शिक्षा नीति लाने का काम किया। ये नई शिक्षा नीति आने वाले 25 सालों तक भारत के विद्यार्थियों को विश्व भर के विद्यार्थियों के साथ स्पर्धा करने के योग्य बनाएगी और दूसरी ओर हजारों साल हमारी पुरानी संस्कृति और भाषाओं के साथ भी हमारे विद्यार्थियों को जोड़ने का काम करेगी। मुझे बड़ा आनंद है, मैं मध्य प्रदेश सरकार को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं, क्योंकि पूरे देश भर में अगर सबसे पहले नई शिक्षा नीति कहीं जमीन पर उतरी तो हमारे मध्य प्रदेश के अंदर जमीन पर उतारने का काम है।
केंद्रीय मंत्री ने मध्यप्रदेश हिंदी ग्रंथ अकादमी, भारतीय ज्ञान परंपरा प्रकोष्ठ और महाविद्यालय के काउंटर का भी शुभारंभ किया। वहीं पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस के विद्यार्थियों के लिए बस सेवा की शुरुआत भी की। कार्यक्रम को मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने भी संबोधित किया। यह कार्यक्रम प्रदेश के जिला मुख्यालयों पर भी आयोजित किए गए। जिला स्तरीय कार्यक्रमों में विधानसभा अध्यक्ष, उप मुख्यमंत्री, मंत्री एवं राज्य मंत्रियों ने हिस्सा लिया।
दमोह के ज्ञानचंद्र श्रीवास्तव शासकीय पीजी कॉलेज का प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस के रूप में शुभारंभ पर प्रदेश के राज्य मंत्री लखन पटेल, विधायक जयंत मलैया, हटा विधायक उमा देवी खटीक उपस्थित रहे। सतना ज़िले में उद्घाटन समारोह कार्यक्रम में राज्य मंत्री प्रतिमा बागरी और सांसद गणेश सिंह उपस्थित रहे। खंडवा में उद्घाटन समारोह संपन्न हुआ। कार्यक्रम प्रारंभ होने के पूर्व महाविद्यालय के रासेयो स्वयंसेवक एवं दिव्यांग विद्यार्थियों ने प्रेरणादायी गीत, भजन प्रस्तुत कर समा बांधने का सराहनीय कार्य किया। विदिशा में महाविद्यालय के नए भवन में इस कॉलेज की शुरुआत की गई। कार्यक्रम में सहकारिता एवं खेल एवं कल्याण मंत्री विश्वास सारंग शामिल हुए। श्री सारंग ने कहा कि शिक्षा की गुणवत्ता और संस्कार देना उद्देश्य को लेकर इन कॉलेज की शुरुआत की गई है। रीवा में PM Shri college of excellence के आयोजित कार्यक्रम में उप मुख्यमंत्री एवं स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने महाविद्यालय का शुभारंभ किया। धार, आगरमालवा, रायसेन, देवास, बैतूल, शहडोल सहित प्रदेश के जिला मुख्यालयों पर PM Shri college of excellence के शुभारंभ कार्यक्रम आयोजित हुए। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आज इंदौर में एक दिन में रिकॉर्ड 11 लाख पौधे लगाने के अभियान का शुभारंभ किया। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कहा कि देश के प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के आह्वान पर प्रारंभ एक पेड़ माँ के नाम अभियान हमारी माँ और धरती माँ के प्रति हमारी श्रद्धा के भाव का प्रकटीकरण है। आज पूरे देश में हर व्यक्ति अपनी माँ को और धरती माँ दोनों के नाम से पौधा लगाकर उन्हें प्रणाम कर रहा है। उन्होंने कहा कि इंदौर पहले से स्वच्छता, स्वाद, सहयोग, सुशासन और सहभागिता के लिए जाना जाता है। आज से इंदौर एक पेड़ माँ के नाम अभियान में वृहद पौधरोपण के लिए भी देश भर में जाना जाएगा। इंदौर में 24 घंटे में 11 लाख पौधे रोपने का ये विश्व विक्रम पुण्य श्लोक देवी अहिल्याबाई की नगरी इंदौर को नए कीर्तिमान के साथ पूरे विश्व में प्रसिद्ध करेगा। इस अवसर पर प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, नगरीय विकास एवं आवासीय मंत्री कैलाश विजयवर्गीय, जल संसाधन मंत्री तुलसीराम सिलावट, केंद्रीय मंत्री श्रीमती सावित्री ठाकुर और जनप्रतिनिधि एवं गणमान्य नागरिक उपस्थित रहे। इसके पहले श्री शाह ने पितृ पर्वत स्थित पितरेश्वर मंदिर में दर्शन पूजन भी किया। अब समाचारों वक्त एक छोटे से विराम का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, फेसबुक और एक्स प्लेटफॉर्म पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot I N पर या news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। नीति आयोग के संपूर्णता अभियान के तहत प्रदेश के आकांक्षी जिलों में कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इसके तहत खंडवा ज़िले के आकांक्षी ब्लॉक छह माखन में भी विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन जारी है। पेश है एक रिपोर्ट।
खंडवा जिले के आकांक्षी ब्लॉक छेगांव माखन में संपूर्णता अभियान शुरू किया गया है। इसी क्रम में ब्लॉक मुख्यालय पर संपूर्ण अभियान का शुभारंभ खंडवा लोकसभा सांसद श्री ज्ञानेश्वर पाटिल व पंधाना विधायक श्रीमती छाया मोरे एवं स्थानीय जनप्रतिनिधियों की उपस्थिति में किया गया। खंडवा कलेक्टर श्री अनूप कुमार सिंह ने बताया कि संपूर्णता अभियान के तहत ब्लॉक में स्वास्थ्य, पोषण, कृषि, सामाजिक विकास और शिक्षा सहित विषयों पर केंद्रित यह अभियान सितंबर माह तक जारी रहेगा। जनपद पंचायत छेगांव माखन के सीईओ स्वर्णलता काजले ने बताया कि
स्वास्थ्य विभाग की ओर से पहली तिमाही के दौरान प्रसव पूर्व देखभाल के लिए पंजीकृत गर्भवती महिलाओं का प्रतिशत वर्तमान में 92 परसेंट है और इसको हम लोग प्रयास करके अगले तीन माह में इसे 100 परसेंट करेंगे। साथ ही मधुमेह और हाइपरटेंशन जो वर्तमान में 81 परसेंट है, इसको भी तीन माह तक हम लोगों का पूरा प्रयास है कि हम 99 परसेंट कवर करेंगे। कृषि विभाग अंतर्गत हम लोगों के द्वारा जो मृदा स्वास्थ्य कार्ड है, उसको 10 परसेंट हम लोगों ने वितरण कर दिया किसानों को। समूह को जो आरएफ राशि प्रदाय करना है, वर्तमान में 95 परसेंट है, जिसको हम लोग को तीन माह पूर्व ही 100 परसेंट करने का पूरा प्रयास करेंगे।
मोकल गाँव के किसान संतोष राठौर ने बताया कि
कृषि विभाग से मुझे सॉइल हेल्थ कार्ड मिला, जिसमें चौदह प्रकार के तत्वों की जाँच के बारे में बताया गया था और उसी जाँच के अनुसार मैं मेरे खेत में खाद का छिड़काव कर रहा हूँ और इससे कहीं न कहीं मुझे लाभ मिला है।
इसके साथ ही अभियान के हिस्से के रूप में 12 विषयों पर ग्राम सभा, नुक्कड़ नाटक, पौष्टिक आहार मेला, स्वास्थ्य शिविर, प्रदर्शनी, पोस्टर बनाने एवं कविता प्रतियोगिता सहित जन जागरूकता गतिविधियों का आयोजन किया जा रहा है। आकाशवाणी समाचार के लिए मैं खंडवा से हीरालाल लोंगरे।
प्रदेश में बारिश का दौर जारी है। मौसम विभाग के अनुसार आज बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, अलीराजपुर, धार, इंदौर, उज्जैन, छिंदवाड़ा, बालाघाट और पांढुर्णा जिलों में कहीं कहीं भारी बारिश की संभावना है। शेष जिलों में गरज चमक के साथ हल्की बारिश होने के आसार हैं। हालाँकि भोपाल और उज्जैन में पिछले दो घंटे से शाम को तेज बारिश हो रही है। अलग अलग इलाकों में ये देखी गई। भारत और जिम्बाब्वे के बीच खेली जा रही पाँच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज़ का अंतिम मुकाबला हरारे में खेला जा रहा है। पहले बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम ने छह विकेट पर एक सौ सड़सठ रन बनाए हैं। समाचार लिखे जाने तक जिम्बाब्वे की टीम ने एक सौ एक सौ अड़सठ रन का लक्ष्य का पीछा करते हुए बारहवें ओवर में चार विकेट के नुकसान पर पिचासी रन बना लिए थे। भारतीय टीम इस श्रृंखला में पहले ही तीन एक की अजय बढ़त ले चुकी है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मंडला पुलिस द्वारा आगामी त्योहारों को देखते हुए बलवा ड्रिल का अभ्यास किया गया। अशोकनगर में आज निपुण भारत के अंतर्गत जिला स्तरीय कोर ग्रुप की कार्यशाला जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में आयोजित की गई। सीहोर ज़िले में डेंगू मलेरिया पर नियंत्रण के लिए कलेक्टर प्रवीण सिंह की पहल पर ऑयल बॉल को बनाकर हथियार मलेरिया डेंगू को भगाएँगे। इस बार अभियान 16 जुलाई को पूरे ज़िले में एक साथ शुरू किया जाएगा।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश के पचपन जिलों में प्रधानमंत्री कॉलेज ऑफ़ एक्सीलेंस की हुई शुरुआत। एक दिन में इंदौर में लगाए गए रिकॉर्ड ग्यारह लाख पौधे। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह ने लिया कार्यक्रम में हिस्सा। संपूर्णता अभियान के तहत खंडवा के आकांक्षी ब्लॉक में कार्यक्रमों का आयोजन जारी और प्रदेश में बारिश का दौर जारी। मौसम विभाग ने बैतूल, इंदौर सहित कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट किया जारी। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।